हेलो फ्रेंड जैशी किष्णा आज देखिए हम यह जो ड्रेस मैंने बिनाई थी इसका वीडियो मैंने डाल दिया है और यह मैं कैप बनाना आज आपको बताऊंगी मैंने इसकी मैचिंग का बनाया है और देखे किती सुन्दर लग रही है और आपसे एक रिक्वेश्ट है अ मेरे भगवान जी की साइज है सिर्की आप पहले अपने भगवान जी के राउंड देख लीजेगा कितना है उसे साब से रखेगा तो मैंने यह दो पट्टियां काटके और मैंने यह बक्रम पेश्ट लगा दिया है जो हाड बक्रम होता है अब देखिए इसको हमें ऐसे चि चिपका देना है ठीक है तो हम यहां ग्लूगन से फिर से इसको चिपकाएंगे तो बराबर से करने के बाद फिर हम इसको चिपकाएंगे तो यह देखिए हम ऐसे रखके और इसको एक के ऊपर करके हम इसको चिपका अभी देखिए मैंने यह चिपका लिया है अब मैं एक ब पेपर पेश्ट कर लिया है ठीक है और अब हम इसको कट करेंगे क्योंकि हमें इसको राउंड को इसमें चिपकाना है ठीक है तो हम ऐसे हलका हलका पहले कट लगा लेंगे और कट लगाने के पाद इसको ग्लू गुन से हमें चारों तरब से जो मैंने कट लगाया है एक एक पार्ट पकलके हमें इसको चिपका लेना है तो देखिए एक एक पार्ट पकलके हम ऐसे चिपका लेते हैं के अभी देखिए मैंनेश जप्का लिया है ठीक है अब हम इसमें ये मेने एक्स्ट्रा कपड़ा कट किया है और इसको अब हम इसके ऊपर रखे यहां चिपकाएंगे तो हम देखिए फिर से यहां ग्लू गल लगाएंगे और इसमें हमें इसको बराबर से इसको चिपका लेना है कि देखिए हम ऐसे करके बराबर से इसमें पूरा लगा देंगे तो यह मेरा बिल्कुल कवर हो जाएगा और इसको हमें कैप के ऊपर हैट पे लगाना है ठीक है तो हम हैट पे लगाएंगे अब हैट पे लगाने के लिए पहले मैं जो सरकल किया है इसमें हम ग्लू लगा लेते हैं ठीक है और ग्लू लगाने के बाद अब इसको हम ऐसे कवर कर लेंगे तो यह देखे मेरा ऐसे यह कवर हो जाएगा अब देखे हम कैप के नीचे का करेंगे तो मैंने ये देखे चौकोर मैंने कपड़ा लिया है अब इसमें मैं पहले सरकल बना लूँगी चारो तरब से ठीक है तो हमें ये पूरा गुलाई इसकी शेप की बना ले नहीं है और इससे हमें वन इंच हम एक्स्ट्रा गुलाई द करके फिर अपने कपड़े को कट करेंगे तो हम देखे हलका हलका ऐसे गुलाई देंगे ठीक है और इसको मैंने डबल कपड़ा लिया है तो पहले हम ऐसे कखे ये पूरा गुलाई ले लेंगे और इस गुलाई को फिर हमें कट कर लेना है जो बाहर की मैंने गुलाई की है अब देखिए इस सरकल हमें इसमें बराबर से रखके इसको कट कर लेंगे अब देखिए मैंने बक्रम पेश्ट लगा दिया है और अब हमें इसको ऐसे चिपकाना है और इसको चिपका करके हम फिर हम बीच का सर्कल कट करेंगे, ठीक है, तो हम ग्लूगन की हे Wolf से इसको देखिए, मैंने चिपका लिए है, अब मैं फोल्ड इसको करूँ रहे हैं, और फोल्ड करने के बाद इसको हम कट कर लेंगे, ठीक है, और मैंने इसमें कार्डबोर्ड यूज नहीं किया है, क्यूंकि फ को हमें याँ छिपकाना है तो यह देखिए हम यहां पर इसको चिपका लेंगे ठीक है हम अब देखिज है अभीदी Mia चिपकां लिया है अब हम जो मैंने अफनी ड्रेस में किनारी पे किया था सेरी हम इसमे करेंगी इसको जोइन करने के लिए तो मुंने उसमें जैसे visibility तो हमें पूरे राउंड में उपर और राउंड में कर लेना है और हम हैड जो है उस पर भी करेंगे तो यह देखिए ऐसे कर डिजाइन बनती जाएगी और मेरा यह जो भक्रम है वह खुलेगा भी नहीं ठीक है तो ऐसे करके हम इसको पूरा राउंड राउंड करने के बाद फिर हम सुई निकालेंगे तो मेरी एक अच्छी सी किनारी आ जाएगी और ऐसे हमें पूरा यह राउंड कंप्लीट करना है हम ऐसे यह गुल गुमाएंगे आप ध्यान रखेगा आपके सुई कहीं चुबे नहीं और थोड़ा हाड हो गया क्योंकि डबल का यह पेश्ट वाला बक्रम लगा है तो लेकिन आसानी से करिएगा अब यह देखिए मैंने इसमें यह पर्ल वाले जो आते हैं वो शीट आती है उसको मैंने किनारी किनारी कैप में चिपका दी है और मैंने यह रिबन से इसमें बोस जैसा बना दिया है अब हम फ्लॉवर बनाएंगे गुलाब अब यह देखिए मैंने ऐसे करके यह फोल्ड कर लिया है अब हम हलके हलके हाथ से ऐसे गुमाएंगे और एक कली की शेप देंगे और अब इसमें हम स्वी डालके और इसको हम ऐसे करके नॉट लगा लेंगे ठीक है अब हम ऐसे करके अपने आपनी रिपन को फॉल्ड करना है हमें फॉल्ड करते जाना है और हमें टक लगाते जाना है तो हम ऐसे करके चारों तरप donabas जाना है तो मेरा फ्लावर का शीप आ जाएगा हमें बस रिबन घुमाते जाना है यह याद रखिएगा तो मेरी जो पैटल है गुलाब के वो त्यार होते जाएंगे देखिए हम ऐसे करके यूं घुमाते जाएंगे ट्रवावर बहुत संदर लगता है यह देखिए बन के तयार होता है तो बहुत अच्छा लगता है बिल्कुल फ्लावर की शीप में बन के तयार होगा तो हम ऐसे ही गुमाते जाएंगे और अपने फ्लावर को कम्प्लीट करना है हमें और पीचे हमें टाखते जाना है जितनी हम पैटल बनाएंगे और उसको ताकते जाएंगे तो यह मेरा फ्लावर खुलेगा नहीं ठीक है और दिखिए हम ऐसे करके गुमाते जाएंगे तो मेरा यह ऐसे करके यह तियार होगा कि आप चाहें तो और बढ़ा भी कर सकते हूं और ऐसे करके हम यह कंप्लीट कर लेंगे और इसको कट करके हम इसको जो मैंने बोग बनाया है उसमें चिपकाएंगे अब यह देखे हम पीछे नॉट लगा देगे तो यह मेंरा कट कर लेंगे अब यह रेखेंगी जो मैंने नॉट प्रणाई थी उसमें मैं सबसे पहले ये देखे ग्लू लगाऊंगी और ग्लू लगाने के बाद यहाँ पे इसको चिपका देंगे तो देखे कितनी सुन्दर कैप तयार हुई है और ये ठाकुर जी के ऊपर बहुत प्यारी लगेगी ठीक है और मैं पहना के विए आपको दिखाऊंगी कि कैसे बगव अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज स्सक्राइब चुरू करेगा कमेंट्स करके जुरू बताएगा बेल आइकन का बटन दबा देजेगा जैसे न्यूनी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप सब का दिन बहुत मंगल में रहे जैशी किष्णा